नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ITI Technical पर। मैं के एल गुप्ता आज आपके सामने एक बहुत ही हेल्पफुल वीडियो लेकर आए हैं, जो कि हर घर का ये आवश्यकता है। एलईडी बल्ब हर घर में इस्तेमाल होता है, हर जगह इस्तेमाल होता है, हर कोई इस्तेमाल करता है। तो ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला चीज़ है तो ज़्यादा ख़राब भी होता है और इसकी repairing की भी ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। और चूँकि महंगा भी ये आता है, सौ रुपये अस्सी रुपये के नियर अबाउट एक सात वाट का एलईडी बल्ब आता है और छोटे छोटे फॉल्ट की वजह से इसको फेंक देना पड़ता है। तो आज आपके सामने हम ऐसी एक वीडियो लेकर आए हैं, मात्र दस रुपये के लागत में आप किसी भी एलईडी बल्ब को रिपेयर कर सकते हैं, किसी भी एलईडी बल्ब को आप चेक कर सकते हैं कि उसका किट ख़राब है, सर्किट ख़राब है या उसका जो है एलईडी बल्ब ख़राब है। और किसी को भी, किसी भी बल्ब को आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ट्रिक की वीडियो है, तो इस पर लगातार लास्ट तक बने रहिएगा और अपना जो भी मत होगा इस वीडियो के बारे में वो कमेंट कीजिएगा। तो इस सर्किट के बारे में बहुत से भाई लोग जानते होंगे, बहुत से लोगों के लिए नई बात नहीं होगी। मात्र दस रुपये में मार्केट में मिल जाने वाला ये सर्किट है। ये एलईडी बल्ब के लिए ही आता है। ये जो रेजिस्टेंस वाला आपको साइड दिख रहा है, इधर से हमको एसी सप्लाई इन करना है। यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से एक जो है दिया हुआ है, एक पीएफ पे जा रहा है सीधे, इसका हम सर्किट डायग्राम भी बना के डाल देंगे। और यहाँ से ये वाला जो है, जहाँ जो पॉइंट जुड़ा हुआ है, यहाँ से एक रेजिस्टेंस के माध्यम से फ्यूज रेजिस्टेंस लगा हुआ है। ये जो है दस ओम का लगा हुआ है, दस ओम का फ्यूज रेजिस्टेंस लगा हुआ है। इसके माध्यम से ब्रिज पे गया है और ब्रिज पे ये dc सप्लाई हो, ये कन्वर्ट करके यहाँ दे रहा है। तो अब सारा खेल इस पीएफ का है और इस पीएफ के साथ एक बीच में रजिस्टर लगा हुआ आप देख रहे हैं, दोनों ये पीएफ के बीच में लगा हुआ रजिस्टर, छोटा सा रजिस्टर आप देख सकते हैं। तो सारा खेल इस रजिस्टर का है, जो कि सप्लाई को कंट्रोल करके जितनी आवश्यकता होता है उतना ही देता है। तो ये कैसे काम करता है इसको तो हम बताएंगे भी सर्किट के साथ साथ। और ये से आप क्या क्या काम कर सकते हैं, जैसे कि आपके सामने अगर हम, मेरे पास है ये दो ख़राब एलईडी बल्ब सामने आपके दिख रहा है, तो ये ये हम अभी खोले हैं और, और इसका कंडीशन ये है कि जल नहीं रहा। तो आप क्लियर करना है कि ये एलईडी ख़राब है या इस सर्किट ख़राब है। तो इसके लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं चेक करने के लिए। तो सबसे पहले हम इसको चेकिंग से इसको शुरू करते हैं कि इसको चेक कैसे करेंगे। तो उसके लिए आप देखिए, पहले तो मैंने इसमें एक वायर जोड़ लिया है चेक करने के लिए भी तत्काल में। और यहाँ पर एक रेड वाइट कलर का जो निकला हुआ है, रेड वाला पॉजिटिव है और वाइट वाला नेगेटिव कलर का है। इसको सबसे पहले इस सर्किट के साथ हम जोड़ लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं कि काम कर रहा है नहीं काम कर रहा है। तो बने रहिए लगातार।
हाँ तो मित्रों देख सकते हैं कि हमने इसको जोड़ लिया है। अब इसको सप्लाई देकर हम देखते हैं, आपके सामने सप्लाई दे रहे हैं कि ये वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। तो ये हम देखिए सप्लाई दे दिए हैं और ये काम कर रहा है, ये देख सकते हैं आप। ये पूरी रोशनी, अच्छी रोशनी दे रहा है, बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो अब इससे तो ये क्लियर हो गया कि हमारा जो है ये एलईडी बल्ब सही है और इसका सर्किट ख़राब है, इसका सर्किट ख़राब है। तो इस हिसाब से आप इसको फाइंड भी किसी भी 9 वाट का अगर आपके पास एलईडी बल्ब हो उसको भी चेक कर सकते हैं, 7 वाट का है तो उसको भी चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये सर्किट दोनों में लग जाने वाला भी है, 9 वाट में भी लग जाने वाला है और 7 वाट में भी लग जाने वाला। कैसे काम करता है तो इसको बताएंगे, दोनों में एक तरह से कैसे काम कर लेता है। और, और एक चीज़ और इसके लगे हाथ है, देखिए एक ही वीडियो में हम इसको कंप्लीट कर देना चाहते हैं कि एलईडी से संबंधित कोई भी फॉल्ट आवे तो आप उसको रिपेयर कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। आपके सामने ये जो दिख रहा है एक बल्ब दिख रहा है आपके सामने, ये क्लियर हो जाने, हाँ आपके सामने ये जो बल्ब दिख रहा है इसमें यहाँ जो एक एलईडी बल्ब लगा हुआ था, यहाँ पे जैसे ये लगी हुई है, यहाँ पे लगा हुआ था, वो जल गया था, एक बल्ब जल गया था। तो इसके वजह से आ, इसको या तो यूज करने के लिए लायक बना दीजिए किसी तरीके से, या तो इसको फेंक दीजिए। तो हम इस, हमारे पास एक तरीका है इसको यूज़ करने के लायक आपको बना लीजिए। अब बहुत से वीडियो आप देखेंगे इसको शॉर्ट कर देते हैं, लेकिन शॉर्ट करना सबसे गलत बात है। इसलिए अगर शॉर्ट कर देंगे तो ये पूरे परिपथ का रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। अब वोल्टेज चूंकि वही रहेगा जो पीछे से आ रहा है, तो ये बहुत दिन तक नहीं चलेगा, कुछ ही दिनों में फिर से और अदर को फ्यूज करके ये पूरा पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इन दोनों को शॉर्ट करने के लिए एक रजिस्टर का सहारा लेना है। वो भी देखिए आपके सामने 22 ओम का रेजिस्टेंस है, ये 22 ओम के रेजिस्टेंस से आपको इसको शॉर्ट करना है। तो इसको किस तरह शॉर्ट किया जा रहा है आपको आपको हम जला के आज इसको शॉर्ट करके दिखा रहे हैं, तो बने रहिएगा। हाँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस जगह पे हमने जोड़ लिया, जिस जगह पे ये एलईडी निकला निकली हुई थी तो ये जुड़ गया है सेम उसी उसी जगह पे। इसकी कोई पोलैरिटी नहीं है कि उल्टा जोड़ना सीधा, किसी भी तरह से शॉर्ट करना है, पर एक रेजिस्टेंस के माध्यम से। और ये सर्किट के साथ भी हमने इसको जोड़ लिया है। अब इसको सप्लाई देकर देखते हैं कि क्या रिजल्ट निकलता है, किस तरह काम करता है। तो बने रहिए, आप देख सकते हैं बहुत अच्छी रोशनी के साथ ये जला। एक मिनट, इसको तो ब्लाइंड कर दिया थोड़ी देर के लिए। तो आप देखें कि इसकी रोशनी इतनी ज़बरदस्त थी कि हमारे कैमरे को ब्लर कर दिया। फ़िलहाल आपको साइड में करके दिखा रहे हैं, देखिए देखिए इसकी रोशनी कितनी अच्छी है। और ये बात और यकीन के साथ हम कर सकते हैं, इसकी लाइफ भी अच्छी रहेगी, अच्छा साथ देगा, क्योंकि इस तरह से हम कई एलईडी को बना के रिपेयर करके चला रहे हैं, जो कि अच्छे बैकअप के साथ चल रहा है। तो आपको दो चीज़ देखने को मिल गया, एक तो आप एलईडी को चेक कर सकते हैं कि ये बल्ब सही है नहीं सही है। तो और दूसरी चीज़ है, आप नौ वाट से सात वाट के किसी के बीच में इसको लगा सकते हैं। और तीसरा आपको हम बताए हैं कि कोई अगर एक दो एलईडी जल जाए तो उसके लिए आपको ये बाईस ओम का रेजिस्टेंस लगा के शॉर्ट कर देंगे तो जो है आपका वो बल्ब फिर से रिपेयर हो जाएगा। अब इसको हम फिट करके आपको दिखा रहे हैं पूरे एक बल्ब के साथ होल्डर में कि ये कंप्लीट होकर कैसा जलता है, कैसा दिखता है। तो बने रहिएगा लगातार। हाँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने सर्किट को भी इसमें कनेक्शन कर लिया है और ये एलईडी बल्ब को भी कनेक्शन में जोड़ दिया है। अब इसको सेट करके आपको दिखाते हैं कि किस तरह ये काम करता है, करता है कि नहीं करता है। बने रहिए। हाँ तो दोस्तों देख सकते हैं हमने इसको सेट कर लिया है अपने जगह पे और अब ये इसका केवल ऊपर का कैप लगाना बाकी है, लेकिन इसको हम एक बार होल्डर में लगा हुआ है, आपको जला के दिखा रहे हैं। थोड़ा सा इसको टेढ़ा कर दे, नहीं तो देखिए फर्स्ट क्लास रोशनी है, अच्छा जल रहा है, कोई परेशानी नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। और इसके कवर को अगर लगा दे रहे हैं, इसका कवर लग गया। अब इसके बाद देखा जाएगा रोशनी कैसा होगा इसका, तो बने रहिए। देख सकते हैं अच्छी रोशनी दे रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम आपका जो है सर्किट काम करता है, आपको बताए हैं सात वाट नौ वाट सब में चेक कर ले कर लेंगे तो किस तरह काम करता है, इसकी व्यवस्था क्या है, इसका हम डायग्राम बना के आपको दिखा रहे हैं, तो बने रहिएगा। हाँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो सर्किट आपके सामने दिख रहा है ये उसी सर्किट सर्किट का सिंपल डायग्राम है जो कि हम आपके सामने इंस्टॉल किए हैं। तो उसमें देखिए एक सप्लाई यहाँ से यहाँ मेन इन होने के लिए व्यवस्था दिया हुआ है, यहाँ मेन एसी इन होगा और एक रेजिस्टेंस से दस ओम के रेजिस्टेंस लगा हुआ था, दस ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ था और एक एक हाई वैल्यू का पीएफ था एक सौ तिरपन के का, ऐसा एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन जे का लगा हुआ था, इसमें पी एफ चार सौ वोल्ट, चार सौ वोल्ट का पी एफ इसमें लगा हुआ था। और ये पाँच सौ के का इस पर एक रेजिस्टेंस इन दोनों के क्रॉस लगा हुआ, ये कैपेसिटर के क्रॉस लगा हुआ है। अब यहाँ से ये सप्लाई मात्र पल्स के रूप में निकल रहा है, मात्र पल्स के रूप में। और सबसे अच्छी बात यह है कि लोड के हिसाब से ये अपने आप को वेरी कर लेता है, क्योंकि पाँच सौ, पाँच सौ के का किलो ओम का ये रेजिस्टेंस है। अब यहाँ पे जब सप्लाई देते हैं, जो भी सप्लाई आता है इस ब्रिज पे आ रहा है और ब्रिज से यहाँ पॉजिटिव और यहाँ निगेटिव बन के ये आगे हमारे एलईडी बल्ब के लिए पहुँच रहा है। लेकिन बीच में एक हाई वैल्यू का रेजिस्टेंस और भी डाला जाता है, लगभग मेगा ओम में रेजिस्टेंस ये है, एक दूसरे को ये बैलेंस करने के लिए डाला गया है। अब इस पे जो भी लोड पड़ता है उसी हिसाब से ये सप्लाई यहाँ से रिलीज करता है। अगर लोड बहुत ज़्यादा पड़ जाएगा तो एकदम सप्लाई देना ही बंद कर देगा, एकदम समझ लीजिए। लेकिन अगर जो सात वाट, आठ वाट, नौ वाट का जो ये जो लो भी लोड है, इस इस वाटेज में अगर लोड पड़ेगा तो ये अपनी सप्लाई को देता रहेगा, अपनी कैपेसिटी ये इसकी ये यानी वेरिएबल की तरह यहाँ पे काम करने लगेगा। ये कम देंगे तो कम यहाँ से कम लोड डालेंगे तो कम ही सप्लाई देगा, और अधिक लोड डालेंगे अधिक, लेकिन बहुत अधिक डाल देंगे तो ये बिल्कुल ब्लॉक कर देगा। ये ये नहीं है आप सौ वाट पचास वाट का इससे लोड चला सकते हैं। तो यही सर्किट डायग्राम इस्तेमाल होता है उस सर्किट में। आज जबकि ये शॉर्टकट व्यवस्था है और ये सर्किट आपके देख रहे हैं, इसमें जो है स्विच स्विच मोड ट्रांसफार्मर लगा है, एस एम पी एस के माध्यम से जा रहा है, तो जबकि ये सबसे बेस्ट होता है, लेकिन ये महंगा है और मार्केट में अवेलेबल नहीं हो सकता है। तो ये सर्किट जो है मात्र दस रुपये में आपका वो एलईडी बल्ब आराम से जो है बन जाने वाला है। तो ये छोटा सा हमारा वीडियो था, अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा, अपनी राय दीजिएगा। एक चीज़ और बता दें मित्रों, इसमें जो सप्लाई हम देते हैं, देखिए यहाँ पे एक चीज़ और देखिए, देखिए हम इसमें भूल रहे हैं, अब बना दे रहे हैं, बने रहिए। यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ पे एक कैपेसिटर, इसको फिल्टर, dc को फिल्टर करने के लिए लगा हुआ है कैपेसिटर। और ये कैपेसिटर जो है ये 4.7 और म्यू एफ का, म्यू एफ और हंड्रेड वोल्ट का लगा हुआ है, इसमें रहता है। लेकिन एक चीज़ और आपको बहुत नोटिस करने वाली बात बता रहे हैं, अगर विदाउट लोड इसको इस्तेमाल करते हैं, ऐसे सप्लाई में लगा दे रहे हैं, तो ये कैपेसिटर थोड़ी देर में ब्लास्ट हो जाएगा, क्योंकि जिस समय कोई लोड नहीं रहेगा ये लगभग लगभग 220 वोल्ट यहाँ पे उठा के दे देगा, और उस समय ये 100 वोल्ट का जो कैपेसिटर है ये ब्लास्ट, ब्लास्ट हो जाएगा, फट जाएगा। और एक बहुत बड़ी सावधानी और है, जब भी सर्किट का यूज करें तो आप सर ये एलईडी बल्ब के साथ जोड़ के ही इसको सप्लाई दें, अन्यथा अगर आप ये, ये व्यवस्था लगाएं कि एक वायर जोड़ लें और दूसरा हम इसको चालू करके इसे चेक करके देखें कि हमारा जल रहा जल रहा है नहीं जल रहा, तो तुरंत आपका बल्ब फ्यूज कर देगा, तुरंत फ्यूज कर देगा, क्योंकि उस समय इस टर्मिनल पॉइंट पे आपका 200 वोल्ट से ऊपर की सप्लाई आ रही होगी, जबकि हमको 50-60 वोल्ट की इसमें नीड होती है। तो जब भी इसको इस्तेमाल करें तो इसको परमानेंट जोड़ने के बाद तब सप्लाई दें, तब तो आपका वो एलईडी बचा रहेगा, नहीं तो एलईडी को जला देगा। दूसरी बात है, इसको विदाउट लोड कभी इसको ऑन नहीं करें, नहीं तो कुछ देर का नहीं तो थोड़ी देर के लिए ऑन कर सकते हैं, लेकिन ये दो चार से मिनट के लगातार अगर ऑन कर देंगे तो ये कैपेसिटर भ्रष्ट हो जाएगा और आपको चोट भी लग सकती है।